पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। कल देर शाम Bihar एनडीए गठबंधन के सीटों का बंटवारा हो गया। सीटों के बंटवारे में 16 प्लस 17 प्लस 5 प्लस 1 प्लस 1 का फॉर्मूला तय किया गया, यानी कि 17 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी लड़ेगी, 16 सीटों पर जदयू को सेट किया गया है, 5 सीटें चिराग पासवान की पार्टी को मिली है, वहीं एक सीट उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी को मिली, वहीं एक सीट गया वाली जीतन राम मांझी को मिल गई। लेकिन एक एक सीट पाकर क्या ये दोनों खुश हैं, ऐसी चर्चाएं खूब हो रही हैं, क्योंकि ये दावा तो 2 से 3 सीटों पर कर रहे थे। उपेंद्र कुशवाहा भी 3 सीटों पर कर रहे थे, जीतन राम मांझी भी कहीं ना कहीं 3 से 4 सीटों पर दावेदारी कर रहे थे। तो वहीं अगर बातचीत की जाए नीतीश कुमार की पार्टी की, तो वो पिछले वाले फॉर्मूले 2019 वाले फॉर्मूले की बात कह रहे थे कि 2019 में 17 सीटें हमने लड़ी थी, 17 सीटों पर इस बार फिर से लड़ेंगे, लेकिन अचानक से उसमें बदलाव हो गया। रही बात पशुपति पारस की, तो पशुपति पारस को भी बड़ा झटका मिला है, उनको कोई भी सीट नहीं दी गई। लेकिन मुकेश सहनी की भी अगर चर्चा की जाए तो मुकेश सहनी ने भी कोई जवाब नहीं दिया जब उनसे पूछा गया कि आप एनडीए गठबंधन में हैं या नहीं है। एक तरफ जहां एनडीए गठबंधन में सीट के फॉर्मूले को लेकर माथापच्ची बनी हुई है, अभी फिर महागठबंधन के तरफ से फॉर्मूला तय हो गया है, यानी इंडिया गठबंधन में सीटों के बंटवारे को लेकर नया फॉर्मूला रातों रात बदल गया। कैसे बदला तो देखिए, 20 सीट पर राजद की बात बनी है, वही बात कांग्रेस की करे तो 9 सीटें, आरएलजेपी आरएलजेपी यानी कि पशुपति पारस की सीट को लेकर लालू प्रसाद यादव ने नया फॉर्मूला तय कर दिया है। पशुपति पारस का 90% चांस बन रहा है कि राजद के साथ गठबंधन कर सकते हैं। इंडिया गठबंधन में पारस की एंट्री होगी और उनके लिए लालू प्रसाद यादव ने 4 सीटें रख दी हैं। बात मुकेश सहनी की करें तो मुकेश सहनी की पार्टी को भी 3 सीटों का ऑफर मिल चुका है। वहीं लेकिन इंडिया गठबंधन में सबसे चौंकाने वाला जिस व्यक्ति का नाम हम लेने जा रहे हैं वो नाम सुनते ही आप चौंक जाएंगे। दरअसल बता दें आपको कि उपेंद्र कुशवाहा जिन 4 सीटों पे दावा कर रहे थे वो 4 सीट नीतीश कुमार ने नहीं दिया, लेकिन लालू प्रसाद यादव ने उपेंद्र कुशवाहा के लिए वो 4 सीटें रिजर्व कर दी हैं। उपेंद्र कुशवाहा को लेकर के भी चर्चाएं हो रही हैं कि उनके मन मुताबिक सीटें नहीं मिली, जिस वजह से महागठबंधन की तरफ से ऑफर उनको मिल चुका है और 4 सीटों पर दावेदारियां महागठबंधन की तरफ से उपेंद्र कुशवाहा की बढ़ती चली जा रही हैं। तो 20 प्लस 9 प्लस 4 प्लस 3 प्लस 4, ये एक चौंकाने वाला फॉर्मूला रातों रात महागठबंधन की सरकार ने कर लिया है। अब देखना यह दिलचस्प है कि इन फॉर्मूले पर उपेंद्र कुशवाहा मुहर लगाते हैं, सहनी को ये ऑफर मंजूर है या फिर पशुपति पारस ने मूड बना लिया है। आज दिन भर जो भी अपडेट होगा उस पर हम आपको बनाएंगे, लेकिन दिल्ली से जो बड़ी जानकारी हमें मिली थी कि रातों रात महागठबंधन ने फॉर्मूला सेट किया है, उस पर आज हमने आपको अपडेट दिया है। धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।